नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, मैं सोहन एक बार फिर आपका Nityam classes पे स्वागत करता हूं। तो आज हमारा आज का टॉपिक रहेगा प्यारे विद्यार्थियों न्यूट्रिशन इन प्लांट। कल हमारा टॉपिक क्या था प्यारे विद्यार्थियों? न्यूट्रिशन। आज का हमारा टॉपिक क्या रहेगा? Nutrition in plant. Nutrition in plant यानी कि पेड़ पौधों में पोषण कैसे होता है, ये आज हम जानेंगे। तो प्यारे विद्यार्थियों, न्यूट्रिशन इन प्लांट का क्या अर्थ होता है कि पेड़ पौधों में पोषण किस प्रकार होता है और पोषण को प्रक्रिया को हम क्या बोलते हैं, उसका हम प्रकाश संश्लेषण हम इसको बोलते हैं। पेड़ पौधे क्या करते हैं न्यूट्रिशन में, यानी कि हमारे आ, क्या करते हैं वो भूमि से क्या लेते हैं वो जल, और क्या होते हैं CO2 plus सूर्य का प्रकाश प्लस क्लोरोफिल। क्लोरोफिल का यूज करके वो क्या करते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स का क्या करते हैं वो निर्माण करते हैं। और इस प्रक्रिया को हम क्या बोलते हैं भाई, प्रकाश संश्लेषण इसको हम बोलते हैं। प्रकाश संश्लेषण हम इनको बोलते हैं। तो हमारे पेड़ पौधे किस प्रकार से न्यूट्रिशन करते हैं अपना, उस प्रक्रिया को हम क्या बोलते हैं, प्रकाश संश्लेषण हम उनको बोलते हैं। अब हम एक समीकरण लिखेंगे, उस समीकरण से हम समझने की कोशिश करेंगे कि प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया कैसे होती है। अभी मैंने आपको बताया कि पेड़ पौधे क्या लेते, पर्यावरण से क्या लेते हैं, CO2 plus भूमि से क्या लेते हैं, जल, और सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में क्लोरोफिल के द्वारा किसका निर्माण करते हैं वो, ग्लूकोज का C six H twelve O six plus six H two O plus O two. अब देखिए भाई, मैंने आपको बताया कि पेड़ पौधे पर्यावरण से CO2, भूमि से जल, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में क्लोरोफिल के द्वारा ग्लूकोज का निर्माण करते हैं और बाय प्रोडक्ट के रूप में किसका निर्माण करते हैं, ऑक्सीजन का निर्माण करते हैं, जो प्रत्येक प्रकार के जीवधारी के लिए इंपोर्टेंस होती है। या ये भी कह सकते हैं कि प्रकाश संश्लेषण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा ऑक्सीजन का निर्माण होता है प्यारे विद्यार्थियों। ठीक है, अब हम जानेंगे कि ये जो हमारे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया है ये किस किस के अपघटन और अपचयन से बनी है। प्रकाश संश्लेषण एक ऑक्सीकरण और अपचयन अभिक्रिया है प्यारे विद्यार्थियों। जैसे यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड गैस का अपचयन किसमें होता है? ग्लूकोज में होता है या कार्बोहाइड्रेट्स में होता है। और जल का जो ऑक्सीकरण होता है वो किसमें होता है? ऑक्सीजन के रूप में होता है। या ये भी कह सकते हैं कि इस जल से ऑक्सीजन का निर्माण होता है और इस कार्बन डाइऑक्साइड से ग्लूकोज का निर्माण होता है। अब देखिए प्यारे विद्यार्थियों, हम ये जो हमारे प्रकाश संश्लेषण की जो अभिक्रिया है ये दो चरणों में पूरी होती है। नंबर एक बात, एक तो होती है हमारी प्रकाशीय अभिक्रिया, प्रकाशीय अभिक्रिया। सेकंड इज होती क्या होती है हमारी अप्रकाशीय अभिक्रिया, अप्रकाशीय अभिक्रिया। अब प्रकाशीय अभिक्रिया में प्रकाश की आवश्यकता होती है, प्रकाश की आवश्यकता होती है। और ये क्या होती है? ये हमारे जो क्लोरोफिल पाया जाता है पेड़ पौधों की पत्तियों में, ये क्लोरोफिल के ग्रेना भाग में होती है। तो प्रकाशीय अभिक्रिया हरित लवक के ग्रेना भाग में होती है और इसके लिए प्रकाश की आवश्यकता होती है। और अप्रकाशीय अभिक्रिया में क्या होता है? इसमें प्रकाश की आवश्यकता नहीं होती, प्रकाश की आवश्यकता नहीं होती और ये हरित लवक के स्ट्रोमा में होती है। ठीक है प्यारे विद्यार्थियों, मैंने आपको बताया जो हमारी प्रकाश संश्लेषण की जो अभिक्रिया है वो क्या होती है? दो चरणों में पूरी होती है, प्रकाशीय अभिक्रिया और अप्रकाशीय अभिक्रिया। प्रकाशीय अभिक्रिया में प्रकाश की आवश्यकता होती है और ये हरित लवक के ग्रेना में होती है। और अप्रकाशीय अभिक्रिया में प्रकाश की आवश्यकता नहीं होती, ये हरित लवक के स्ट्रोमा में होती है। तो प्यारे विद्यार्थियों, हमने जाना कि जो हमारी प्रकाश संश्लेषण की जो अभिक्रिया है वो दो चरणों में पूरी होती है। कौन कौन सा? प्रकाशीय अभिक्रिया और अप्रकाशीय अभिक्रिया। अब हम प्रकाश संश्लेषण की डेफिनेशन क्या देंगे भाई? प्रकाश संश्लेषण, इसकी डेफिनेशन क्या बनेगी? वह प्रक्रिया जिसके द्वारा पेड़ पौधे वायुमंडल से CO2, भूमि से जल, सूर्य की प्रकाश की उपस्थिति में क्लोरोफिल के द्वारा कार्बोहाइड्रेट्स या ग्लूकोज का निर्माण करते हैं और ऑक्सीजन बाय उत्पाद के रूप में बाहर निकालते हैं। इस प्रक्रिया को हम क्या बोलते हैं भाई? प्रकाश संश्लेषण हम इसको बोलते हैं। अब ये प्रकाश संश्लेषण की जो हमारी अभिक्रिया है, ठीक है, वो हमारी मैंने आपको बताया कि इसके तीन चरण होते हैं।
या तीन स्टेप में होती है। नंबर एक बात, इसमें जो CO2 का जो अपचयन होता है वो ग्लूकोज के रूप में होता है। थर्ड इज, जो हमारे पास जल है, जल का ऑक्सीकरण किसमें होता है? ऑक्सीजन के रूप में होता है। और जो हमारा क्लोरोफिल है, ये क्लोरोफिल क्या काम करता है? ये क्लोरोफिल क्या करता है? ये प्रकाशीय ऊर्जा को अवशोषित करता है। क्लोरोफिल क्या करता है? प्रकाशीय ऊर्जा को क्या करता है ये भाई? अवशोषित करता है। ठीक है, ये तीन स्टेप होते हैं। अब प्रकाश संश्लेषण होने के लिए जरूरी नहीं है कि ये तीनों स्टेप एक के बाद एक ही हो। ऐसा भी हो सकता है कि पहले जल का ऑक्सीकरण हो और क्लोरोफिल हमारे इसको किसको, सूर्य के प्रकाश को अवशोषित करे, फिर उसके बाद CO2 से किसका निर्माण हो, हमारे ग्लूकोज का निर्माण हो। ठीक है प्यारे विद्यार्थी, अब देखिए प्रकाश संश्लेषण होने के लिए हमारे पेड़ पौधों की पत्तियों में क्या होता है, एक पार्ट पाया जाता है या एक संरचना पाई जाती है। उस संरचना का नाम क्या है प्यारे विद्यार्थियों? उस संरचना का नाम क्या है? स्टोमेटा है। क्या है उस संरचना का नाम? स्टोमेटा है। ठीक है, अब अगर हम स्टोमेटा का क्या देखें, स्ट्रक्चर देखें, अगर हम इसकी संरचना बनाए कि ये होता है, इसका डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होता है, तो प्यारे विद्यार्थियों हम बनाने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, देखिए अब ये जो हमारे स्टोमेटा की जो स्ट्रक्चर है प्यारे विद्यार्थियों, मैंने आपको बताया ये जो बाहर की तरफ आपको लेयर दिख रही है, इस लेयर को हम क्या बोलते हैं भाई? गौण कोशिकाएं या सहायक कोशिकाएं, सहायक कोशिकाएं। ठीक है प्यारे विद्यार्थियों, इसके अंदर की जो लेयर होती है ये, इस लेयर को हम क्या बोलते हैं भाई? द्वार कोशिकाएं। इन्हीं द्वार कोशिकाएं में ये जो मैंने आपको डॉट डॉट बनाई है, ये क्या होते हैं हमारे? क्लोरोफिल होते हैं। क्या होते हैं ये? क्लोरोफिल। और इसी पार्ट में क्या होता है, इसका अपना भी एक क्या होता है भाई, जीव द्रव्य होता है। ठीक है, और कुछ केंद्रक भी इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं।
प्रेजेंट होते हैं। तो क्या होते हैं अभी, ये किसी भी हमारे स्टोमेटा का एक सामान्य क्या होता है, डायग्राम होता है। अब देखिए प्यारे विद्यार्थियों, इस स्टोमेटा का हमारे पर्यावरण में दो प्रकार के पेड़ पौधे पाए जाते हैं, एक तो द्विबीजपत्री और एक एक बीजपत्री। तो जो हमारे एक भी दो द्विबीजपत्री पौधे हैं, उन पौधों की पत्तियों पे, ठीक है, जितने भी हमारे, मैंने आपको बताया कि दो प्रकार के पेड़ पौधे पाए जाते हैं, एक तो होते हैं हमारे द्विबीजपत्री और दूसरे क्या होते हैं, एक बीजपत्री। ठीक, अब देखिए द्विबीजपत्री पौधों की पत्तियों की जो पत्तियां होती हैं, उनकी पत्तियों की सतह के नीचे, यानी कि एक इसकी लोअर सरफेस होती है और एक अपर सरफेस होती है। इस लोअर सरफेस में जो द्वि, जो हमारे स्टोमेटा पाए जाते हैं, उनको क्या बोलते हैं भाई, हाइपो स्टोमेटिक लीफ हम कहते हैं। देखिए मैंने क्या बताया कि द्विबीजपत्री पौधे जितने होते हैं, उन पौधों की पत्तियों के नीचे जो क्या पाए जाते हैं, स्टोमेटा पाए जाते हैं। इस प्रकार के पौधों की पत्तियों को क्या बोलते हैं हम, हाइपोस्टोमेटिक लीफ उनको बोलते हैं। उसी प्रकार हमारे एक बीजपत्री कुछ पौधे होते हैं, उनमें क्या होते हैं, उनकी दोनों सरफेस के ऊपर, उनकी दोनों सरफेस के ऊपर यहां पे भी स्टोमेटा पाए जाएंगे और लोअर सरफेस के ऊपर भी स्टोमेटा पाए जाएंगे। तो इस प्रकार की हम पत्तियों को क्या बोलते हैं भाई, आइसोस्टोमेटिक लीफ इनको हम बोलते हैं। क्या बोलते हैं भाई, आइसोस्टोमेटिक लीफ हम इनको बोलते हैं। अब कुछ पेड़ पौधे क्या होते हैं हमारे जल के अंदर पाए जाते हैं, जल के अंदर, जैसे वाटर लिली, ठीक है, क्या बोलते हैं हम इनको, वाटर लिली। अब इन इनके पेड़ों की जो पत्तियां होती हैं, इन पत्तियों के ऊपर स्टोमेटा पाए जाते हैं, क्योंकि वाटर लिली का जो पौधा होता है वो जल के ऊपर तैरता है, ठीक है। और इस प्रकार की लीव को हम क्या बोलते हैं, hyper stomatic leaf, hyper stomatic leaf हम इनको बोलते हैं, ठीक है प्यारे विद्यार्थियों। अब देखिए हमने जाना कि एक बीजपत्री, द्विबीजपत्री और जल के अंदर जो हमारे पेड़ पौधे पाए जाते हैं उनकी पौधों की पत्तियों को हम क्या बोलते हैं, स्टोमेटा के आधार पर, ठीक है। अब हम जानेंगे कि हमारी जो प्रकाश संश्लेषण की जो क्रिया होती है प्यारे विद्यार्थियों, वो हमारे पेड़ पौधों की पत्तियों में पाए जाने वाले जो स्टोमेटा है, उसके द्वारा होती है, क्योंकि स्टोमेटा के अंदर ही के, के द्वारा ही क्या होता है, हमारी पर्यावरण की CO2 और ऑक्सीजन का क्या होता है, आदान प्रदान होता है। क्या होता है, क्या बताया मैंने कि CO2 और O2 का क्या होता है, आदान प्रदान होता है। अब मैंने आपको बताया कि जो हमारी लीफ होती है, जो हमारे स्टोमेटा होते हैं, उनकी कुछ कंडीशन है इसके CO2 और O2 को आदान प्रदान करने की। ठीक है प्यारे विद्यार्थियों, अब देखिए, अब मैं यहाँ पे हम दो प्रकार के डायग्राम बनाएँगे। एक तो हम बनाएँगे जो हमारा ओपन स्टोमेटा है, यानी कि जो ओपन हमारा स्टोमेटा, और एक बनाएँगे हम क्लोज स्टोमेटा। ठीक है, एक बार फिर मैं बना रहा हूं। ठीक है, ठीक है, देखिए ये क्या बताई थी मैंने आपको, गौण कोशिकाएँ। ठीक है, ये जो मैंने बताई थी आपको द्वार कोशिकाएँ, द्वार कोशिकाएँ। ठीक है, इसके अंदर ये क्या थे हमारे क्लोरोफिल, और इसी के अंदर कुछ मात्रा में क्या होते हैं भाई, जीव द्रव्य भी होता है, प्रोटोप्लाज्म, और कुछ मात्रा में भी क्या क्या होते हैं भाई, न्यूक्लियस होता है। ठीक है, अब देखिए इस स्टोमेटा की जो हमारी ये आंतरिक दीवार होती है, ये वाली, ये वाली, ये दीवार क्या होती है हमारी, मोटी होती है, और ये क्या होती है, पतली होती है। क्या होती है ये, पतली होती है। अब देखिए अगर हम जाने ये हमारे किसका डायग्राम है, ये हमारे ओपन स्टोमेटा का डायग्राम है। ठीक है, ठीक है, अब देखिए जानेंगे हम कि हमारा स्टोमेटा काम किस तरह करता है। आपको पता है कि हमारे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के दौरान क्या होता है कि जो हमारे पेड़ पौधों की जो पत्तियाँ होती हैं वो क्या काम करती हैं, CO2 को क्या करते हैं, वो ग्रहण करते हैं। और भूमि से जो हमारे पेड़ है, पेड़ पौधे हैं, वो क्या करते हैं, जल ग्रहण करते हैं। क्या ग्रहण करते हैं भाई, जल ग्रहण करते हैं। अभी मैंने आपको बताया समीकरण में कि जो हमारे जल से किसका निर्माण होता है भाई, ऑक्सीजन का निर्माण होता है। ठीक है, अब ये जो हमारी द्वार कोशिकाएँ हैं इनके अंदर क्या होता है, ऑक्सीजन की मात्रा ज्यादा है। क्या है, ऑक्सीजन की मात्रा क्या है, ज्यादा है। बाहर वातावरण में CO2 की मात्रा ज्यादा है। तो यहाँ पर क्या होता है, एक प्रेशर काम करता है, उस प्रेशर को क्या बोलते हैं भाई हम, ओस्मो, परासरण दाब।
और परासरण दाब का नियम क्या कहता है भाई? अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर। क्या बताया मैंने कि अधिक सांद्रता से कम सांद्रता की ओर। तो मैंने बताया कि यहाँ पर ऑक्सीजन की मात्रा ज्यादा है और बाहर पर्यावरण में CO2 की मात्रा क्या है, ज्यादा है। यहाँ पर कंसंट्रेशन ज्यादा है तो यहाँ से ज्यादा से कम की ओर, इधर ज्यादा से कम की ओर। और जब ये कंडीशन होती है, यहाँ पर मैंने आपको बताया कि जो हमारे द्वार कोशिकाओं की जो लेयर है, ये आंतरिक लेयर, ये क्या होती है, मोटी होती है। तो इस आंतरिक लेयर पे क्या पड़ता है, प्रेशर पड़ता है, क्योंकि यहाँ पर ऑक्सीजन का निर्माण हो रहा है। तो ये प्रेशर पड़ने के कारण ये उसकी जो पतली झिल्ली होती है, ये पतली झिल्ली के कारण क्या हो जाती है, इस पर प्रेशर पड़ता है और स्टोमेटा क्या हो जाता है हमारा, ओपन हो जाता है। ठीक है प्यारे विद्यार्थियों, अब देखिए ये स्टोमेटा ओपन है। अब हम बनाएंगे जो हमारा स्टोमेटा क्लोज होता है। ठीक है, देखिए प्यारे विद्यार्थियों, स्टोमेटा हम दोबारा फिर बना रहे हैं जी, क्लोज स्टोमेटा, क्लोज स्टोमेटा। ये क्या होती है हमारी, अभी बताया मैंने, ये क्या होती है हमारी गौण कोशिकाएं। ठीक है, ये क्या होती है हमारी द्वार कोशिकाएं। ठीक है, और इसके अंदर क्या होता है हमारा क्लोरोफिल। क्या होता है, क्लोरोफिल अपना जीव द्रव्य भी होता है और केंद्रक भी होता है। अभी देखिए आपको दिखा होगा कि ये मैंने यहाँ पे ओपन किया है जहां पर ऑक्सीजन है। ठीक है, और ये क्या हुआ, मैंने क्लोज किया है, तो ये क्या है हमारे पास, क्लोज स्टोमेटा है। ठीक है, ये होता कब है, ये देखिए क्लोज हमारा जो स्टोमेटा रहता है ये इन लाइट, सनलाइट के प्रेजेंट में होता है। और जो हमारा क्लोज स्टोमेटा है ये आउटर ऑफ, यानी कि ये भी कह सकते हैं कि जब प्रकाश उपस्थित नहीं होता या क्लोज लाइट में भी इसको हम बोल सकते हैं। क्यों होता है, आपको बताया कि जो हमारे जो पेड़ पौधे होते हैं वो दिन के समय CO2 को क्या करते हैं, वो ग्रहण करते हैं। ठीक है, और ऑक्सीजन को क्या करते हैं, वो बाहर छोड़ते हैं। लेकिन रात में क्या होता है, पेड़ पौधे क्या होते हैं, CO2 को क्या करते हैं, ऑब्जर्व, जिस कारण क्या हो जाता है कि रात के समय, रात के समय क्या होता है, जो हमारी द्वार कोशिकाएं हैं ये शलत अवस्था में आ जाती है, शलत अथवा संकुचित हो जाती है, जिस कारण ये द्वार कोशिका का जो द्वार है ये क्या हो जाता है हमारा, क्लोज हो जाता है। क्या हो जाता है, ये क्लोज हो जाता है। ठीक है प्यारे विद्यार्थी, तो ये हमारे ओपन का डायग्राम है और ये क्लोज का डायग्राम है। अब, अब हम जानेंगे कि जो हमारे स्टोमेटा की जो क्रियाविधि है ओपन और क्लोज में वो कैसे होता है।
देखिए यहाँ पे हम लिखेंगे भाई इन लाइट। इन लाइट में क्या होता है, देखिए प्रकाश संश्लेषण की क्रिया मैंने आपको बताया कि स्टोमेटा में होती है। इन लाइट, इन लाइट में क्या होता है, जो हमारी गार्ड सेल है, गार्ड सेल में मैंने आपको बताया कौन सी क्रिया होगी भाई, photosynthesis. Photosynthesis के दौरान किसका निर्माण होता है भाई, कार्बोहाइड्रेट का निर्माण होता है, कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट्स बनने के बाद क्या होता है, जो हमारी द्वार कोशिका का जो ऑस्मोटिक प्रेशर है वो क्या हो जाता है भाई, इंक्रीज हो जाता है। और इंक्रीज हो जाने के कारण क्या होता है, द्वार कोशिकाओं में क्या होता है, प्रेशर पड़ता है। यानी कि जो हमारी गार्ड सेल हैं, गार्ड सेल किसमें आ जाएँगी, गार्ड सेल हमारी टर्गिड प्रेशर में आ जाएँगी। गार्ड सेल क्या हो जाएँगी हमारी, टर्गिड हो जाएँगी। और इस अवस्था में जो हमारा स्टोमेटा है वो ओपन हो जाएगा, ठीक है। ये होता है लाइट की उपस्थिति में या इन लाइट, ठीक है। लेकिन रात्रि में क्या होता है, या night, in night, in night में क्या होता है, guard cell, no photosynthesis, photo, ठीक है, no photosynthesis, no carbohydrate formation, carbohydrate, no carbohydrate formation, no carbohydrate formation, osmotic pressure जो होता है वो डिक्रीज हो जाता है। जब डिक्रीज हो जाता है, जो, जो हमारी गार्ड सेल होती हैं वो क्या हो जाती हैं, फ्लैसिड अवस्था में आ जाती हैं, फ्लैसिड अवस्था में हो जाती है। और जो हमारा स्टोमेटा होता है वो क्लोज हो जाता है, क्लोज हो जाता है, ठीक है प्यारे विद्यार्थियों। अब देखिए बेटा, अब हम जानेंगे कि हमारे प्रकाश संश्लेषण में जो आवश्यक जो पदार्थ हैं, ठीक है, आवश्यक जो पदार्थ हैं वो क्या क्या है, ठीक है।
नंबर एक हम बात करते हैं, इनको हम आवश्यक पदार्थ भी बोलते हैं और प्रकाश संश्लेषण को प्रभावित करने वाले कारक भी हम इनको बोलते हैं। अभी मैंने बताया कि प्रकाश संश्लेषण होने के लिए पदार्थ आवश्यक कौन कौन से हैं। नंबर एक एच टू ओ जल, second is C O two, third is सूर्य का प्रकाश, फोर्थ इज क्लोरोफिल. देखिए ये आवश्यक क्यों है और प्रकाश संश्लेषण को प्रभावित करने वाले कारक क्यों हैं। देखिए अभी मैंने आपको बताया कि पेड़ पौधे भूमि से जल लेते हैं और इस जल से ही किसका निर्माण होता है, ऑक्सीजन का निर्माण होता है। अगर पेड़ पौधे भूमि से जल ग्रहण ही नहीं करेंगे, ठीक है, तो ऑक्सीजन का निर्माण ही नहीं होगा। ये भी कह सकते हैं कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया ही नहीं होगी। ठीक है प्यारे विद्यार्थियों, नेक्स्ट मैंने आपको बताया कि पेड़ पौधे पर्यावरण से क्या ऑब्जर्व करते हैं, CO2। और CO2 किस रूप में अपचयित होता है भाई, हमारे किस रूप में अपचयित होता है, यहां से ऑक्सीजन, जल से किसका निर्माण होता है, ऑक्सीजन का। CO2 से किसका निर्माण होता है भाई, कार्बोहाइड्रेट्स का। और सूर्य के प्रकाश को कौन अवशोषित करता है भाई, क्लोरोफिल, क्लोरोफिल। और जब क्लोरोफिल नहीं होगा तो सूर्य के प्रकाश को अवशोषित कौन करेगा, ठीक है। तो ये आवश्यक पदार्थ भी हैं और प्रकाश संश्लेषण को प्रभावित करने वाले कारक भी हैं। ठीक है प्यारे विद्यार्थियों, अब हम जानेंगे कि प्रकाश संश्लेषण का महत्व क्या है हमारे जीवन में। ठीक है, प्रकाश संश्लेषण का महत्व हमारे जीवन में क्या है। देखिए नंबर एक बात कि सभी प्रकार के सभी प्रकार के भोज्य पदार्थों का निर्माण, भोज्य पदार्थों का जो निर्माण है वो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के दौरान होता है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया से होता है। नंबर एक बात। नंबर सेकंड बात, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा, क्रिया के द्वारा CO2 तथा ऑक्सीजन का संतुलन बना रहता है, संतुलन बना रहता है। थर्ड इज प्रकाश संश्लेषण, प्रकाश संश्लेषण वातावरण को शुद्ध करती है। ठीक है, तो देखिए प्यारे विद्यार्थियों, मैंने आपको बताया कि प्रकाश संश्लेषण अभिक्रिया का हमारे जीवन में क्या महत्व है। तो सभी प्रकार के भोज्य पदार्थों का जो निर्माण होता है वो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के दौरान होता है। साथ ही साथ प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के दौरान पर्यावरण में पाए जाने वाली CO2 और ऑक्सीजन का क्या होता है, संतुलन भी क्या होता है, बना रहता है। या ये भी कह सकते हैं कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के दौरान दौरान ऑक्सीजन और CO2 का संतुलन बना रहता है। साथ ही साथ प्रकाश संश्लेषण की क्रिया वातावरण को शुद्ध करने का काम भी करती है। ठीक है प्यारे विद्यार्थियों, तो हमने आज जाना कि न्यूट्रिशन इन प्लांट और प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया किस प्रकार होती है और किस प्रकार स्टोमेटा हम प्रकाश संश्लेषण में एक महत्वपूर्ण रोल प्ले करते हैं। साथ ही साथ स्टोमेटा के द्वारा ही क्या होता है, हमारी एक प्रक्रिया होती है ट्रांसपायरेशन, वाष्पोत्सर्जन, वो क्रिया भी हमारे क्या होती है, वो स्टोमेटा के द्वारा है, क्योंकि पेड़ पौधों का जो अतिरिक्त जल बाहर निकलता है वो किस प्रक्रिया द्वारा निकलता है, वो ट्रांसपायरेशन के द्वारा निकलता है प्यारे विद्यार्थियों। ठीक है, ठीक है, तो इसी प्रकार आप Nityam classes के साथ जुड़े रहिए और अपना भरोसा बनाए रखिए। एक बार फिर से आपका धन्यवाद।